Hello friend, welcome to the channel Pharmacy Dictionary. आज की वीडियो में हम एक महत्वपूर्ण किट के बारे में बात करने वाले हैं, जिसे हम बोल सकते हैं कि एक ऐसा किट है जो स्पेसिफिक पर्पस को सॉल्व करने के लिए यूज किया जाता है, जो एक स्पेसिफिक डायग्नोस्टिक प्रोसेस को फुलफिल करने के लिए किया जाता है। ये डायग्नोस्टिक प्रोसेस क्या है, ये किट क्या है, कौन सा कॉन्स्ट्रूमेंट है, कैसे काम आता है, सबके बारे में बहुत विस्तार से बात करूंगा। तो पूरे वीडियो को समझने के लिए बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि मैं कभी भी टॉपिक पे इकट्ठे नहीं आता, मैं उसके बेसिक को पकड़ करके ऊपर लेके जाता रहता हूं। जब कभी भी आपको पेट से संबंधित कुछ ऐसी प्रॉब्लम हो जो लंबे समय से आपको परेशान कर रही हो, for example but not limited to, पेट में अक्सर आपको दर्द हो रहा होगा, चुभन का एहसास हो रहा होगा, आपका जो स्टूल है, बावेल है, वो पूरी तरह से क्लियर नहीं हो रहा होगा, बार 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 वॉशरूम जाने की आदत हो रही होगी, constipation अक्सर बनता होगा और बिना कोई खास रीजन के उटपटांग खाए बिना ही आपको गैस बनता होगा। और अक्सर ये चीज़ देखा गया है कि जब आप स्टूल पास करते हो तो स्टूल के साथ ब्लड भी आता है और आपको ये पता हो कि वो ब्लड जो है ना पाइल्स की वजह से ना हो रहा, क्योंकि पाइल्स आपको पता चल जाएगा, दर्द के साथ जाएगा, ये बिना दर्द के आपके स्टूल में ब्लड लेकर के आएगा। और अब इस प्रॉब्लम को देख करके आप डर जाओगे, घबरा जाओगे और डॉक्टर के पास जाएंगे। डेफिनेटली डॉक्टर एक ऐसा स्पेशलिस्ट व्यक्ति होगा जो कि जीआई स्पेशलिस्ट होगा, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल का स्पेशलिस्ट होगा, उनके पास जाएंगे। वो आपको एक मोटा मोटा एग्जामिन करने के बाद एक स्पेसिफिक प्रोसेस को करने की सलाह देंगे। इस प्रोसेस का नाम होता है colonoscopy. और अगर आपकी एज 55 क्रॉस कर चुकी है तो मेरा सजेशन, डॉक्टर का सजेशन हमेशा यही रहता है कि एटलीस्ट एक बार अब इस एज को क्रॉस करने के आप colonoscopy करवा दें। Colonoscopy क्या है, अब हम उस पे आते हैं, फिर हम बात करेंगे इस किट के बारे में। Colonoscopy दो शब्दों से मिलकर बना है, कोलोन प्लस स्कोपी। जैसे हम कोई माइक्रोस्कोपी की बात करते हैं, फार्माकोलॉजी की बात करते हैं, माइक्रोस्कोप की बात करते हैं, तो उसमें स्टडी या उसके पर्टिकुलर स्कोप के बारे में बात की जाती है। Colonoscopy is visualization of colon. Colon मतलब क्या होता है? कोलोन मतलब है आपका लार्ज इंटेस्टाइन, बड़ी आंत, या रफ लैंग्वेज में बात करो तो अतड़ियां जिसको हम लोग बोलते हैं। इनकी एग्जामिनेशन करने के एक तरीका है, मतलब हम इसके अंदर क्या कंडीशन है, सब कुछ ठीक ठाक है तो नहीं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं, कोई एबनॉर्मल टिश्यू का ग्रोथ तो नहीं हो रहा, इन सब के स्टडी करना चाहते हैं। लेकिन ये आप सोचिए कि ये जो आंतें हैं, खास करके बड़ी आंतें, वो कैसी रहती हैं। अगर आप बात करो उनके एनाटॉमी वाइज तो उनका जो स्ट्रक्चर है होगा डेफिनेटली साइज वाइज बड़ा होगा, लेकिन फिजियोलॉजी की बात करें तो उसका काम क्या होता है। जब कभी भी आप खाना खाते हो तो खाना आपके पेट में पहुंचता है वाया दिस इसोफेगस पाइप। उस पेट में एसिड सिक्रीट होता है, उसके बाद वो खाना जो है पच जाने लगता है, इसके बाद वो आगे प्रोपेल होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में।
जहां पे अक्सर महत्वपूर्ण काम होता है वो ये कि आपके जो भी न्यूट्रिएंट हैं, जो भी खाना पीना खाया है, उसको वो एब्जॉर्ब करके ब्लड में पहुंचा देता है। इसके बाद कुछ बचा खुचा जो कप्चन बना हुआ होता है वो आगे जाता है आपके लार्ज इंटेस्टाइन में, जहां पे कोई और विशेष काम रह नहीं जाता, केवल वाटर के एब्जॉर्प्शन को फैसिलिटेट करता रहता है और फिर वो आगे जाकर के आपके कोलोरेक्टल पार्ट में जाता है और वहां पर स्टूल बन करके रहने लगता है। कुल मिलाकर के अगर बात करूं तो जो लार्ज इंटेस्टाइन है, कोलोन है, वहां पर स्टूल जमा हुआ होता है। अब मैंने कहा कि आपकी colonoscopy करनी है तो दोनों पॉइंट को जो कि मैंने अलग अलग हिस्से में समझाया, अब उन दोनों को जोड़ दीजिए। अगर colonoscopy करनी है, कोलोन के अंदर जाके देखना है, तो भैया स्वाभाविक सी बात है कोई भी व्यक्ति कोलोन के अंदर घुस करके तो नहीं देख सकता कि उसके अंदर क्या चीजें सही हैं क्या नहीं है। हमको कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट भेजना पड़ेगा कोलोन के अंदर जो कि अंदर एग्जामिन करे। और यहाँ पे इस इंस्ट्रूमेंट का एक बेसिक फंक्शन ये होता है कि वो अंदर में जो भी मौजूद चीजें हैं उनको देखे। लेकिन अगर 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 ये कंडीशन अप्लाइड है कि अगर इस लार्ज इंटेस्टाइन में स्टूल पूरा भरा पड़ा हुआ होगा तो अंदर के जो ल्यूमेन में स्टूल जमा हुआ है वो कैमरे को कैसे अंदर अच्छे से जाने देगा, और उसकी सतह पे क्या कोई पॉलिप्स ग्रो कर रहे हैं कि नहीं, कोई कोई सेल डेवलप हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, that doesn't matter कि अभी ट्यूमर सेल है कि नहीं है, वो बाद में समझ में आएगा। बट समझ लो कोई टिश्यू ग्रोथ कर रहा है एबनॉर्मल तरीके से, वो कैसे दिखेगा। मान लो कि ये टिश्यू ग्रोथ हो रहा है और इसके ऊपर पूरा स्टूल कवर अप कर लिया है, वो तो दिखने से रहा। इसलिए सबसे पहले जरूरी है कि आपके उस कोलोन को क्लीन कर दिया जाए, पूरी तरह से वाइप कर दिया जाए, तब जाकर के अच्छे से विजुअलाइज कर पाओगे। तो colonoscopy से पहले जो डॉक्टर सलाह देते हैं आपको वो है ये किट लेने का। इसके साथ एक और किट आएगा जिसे मैं किसी दूसरे वीडियो में आपको एक्सप्लेन करूंगा। अब पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट समझ में आ गया आपको। जब एक कैमरे लगे हुए सॉफ्ट पाइप को आपके रेक्टल रूट से अंदर ले जाया जाएगा तो वो कैमरा अंदर जा जा करके देखेगा कि आपके कोलोन का अंदर का सतह ठीक तो है, कहीं कोई ब्लीडिंग तो नहीं हो रही, कहीं कोई ब्लड का नली फट तो नहीं गया जिसकी वजह से ब्लड रिसाव हो रहा है, या कोई एबनॉर्मल इस तरीके से पॉलिप्स तो ग्रोथ नहीं हो गए। पॉलिप्स कुछ नहीं होता, एक प्रकार से छोटा छोटा टिश्यू का डेवलपमेंट होता है जो साइज वाइज वेरिएबल हो सकता है, थ्री टू फोर एम एम से लेकर के और ऊपर भी जा सकता है। अगर इसका नेचर कैंसरस है तो आगे आपको बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करेगा कोलोन कैंसर का। इसीलिए मैंने कहा कि 55 की एज के ऊपर चांसेस बढ़ते हैं कोलोन कैंसर का। तो उनको पता लगाने के लिए ये तरीका बहुत अच्छा है। अगर पता चल गया, उसका छोटा सा टिश्यू निकाल लिया, बायोप्सी के लिए भेज दिया और कंफर्म हो जाएगा उससे बायोप्सी से कि वो कैंसरस टिश्यू है या नॉन कैंसरस टिश्यू है। अगर नॉन कैंसरस टिश्यू है तो भी आप उसको रिमूव करवा लीजिए, कोई टेंशन की बात ही नहीं है। और कैंसरस है तो उसके अकॉर्डिंग डॉक्टर आपको सलाह देंगे। तो पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट में colonoscopy समझ में आ गया। अब बारी आती है इस मेन पार्ट की, वो है कि कैसे आप अपने बॉवेल को क्लीन अप करोगे। अगर आपको मैं कहूं कि कोई छोटा मोटा लैक्सेटिव ले लो तो आपको पेट साफ करेगा, थोड़ा बहुत साफ करेगा, बट क्लीन नहीं करेगा। क्लीन से मेरा मतलब है बिल्कुल भी क्लीन, साफ सुथरा, कि आपके कोलोन में कोई भी स्टूल रहे मत, बिल्कुल क्लीन हो जाए, वाटर पूरी तरह से पार हो जाए। तो उसके लिए हमको थोड़ा सा फोर्सफुली ड्रग यूज करना पड़ेगा।
आपको मैं फिर से कह दूं, ड्रग के बारे में बात करने से पहले ये कोई नॉर्मल ड्रग नहीं है, आपको यूजुअली नहीं लेना है। ये डॉक्टर आपको colonoscopy से पहले या कोई दूसरे एग्जामिन करने से पहले सलाह देते हैं, तभी आपको लेना है, क्योंकि ये कम से कम 15 से 20 बार, डिपेंड्स, ये ऊपर 25 बार भी लूज मोशन कॉज करवा सकता है, क्योंकि यही तो कराने के लिए हम ये ड्रग ले रहे हैं, ये इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, इंटेंडेड यूज है, हम इसी को यूज करना चाहते हैं। तो ये है आपका एक लैक्सेटिव क्लास का एग्जाम्पल। और कैटेगरी वाइज अगर बात करोगे तो यह है osmotic laxative. Now come to the point, what is laxative? Laxative एक ऐसे ड्रग होते हैं जो कि आपके बॉवेल मूवमेंट को फैसिलिटेट करते हैं, जो constipation में भी काम आता है क्लीन अप करने के लिए, बट यहाँ पे हमको थोड़ा ज्यादा मात्रा में चाहिए। तो यहाँ पे ये जो ड्रग है पूरे कोलोन को साफ करता है। जैसा मैंने कहा कि ये ऑस्मोटिक परगेटिव या ऑस्मोटिक लैक्सेटिव का एग्जाम्पल है। इसके अंदर जो ions रखे हुए होते हैं वो बड़े साइज के होते हैं, तो जब ये ions आपके इंटेस्टाइन पार्ट में पहुंचेंगे तो इंटेस्टाइन के अंदर से बाहर नहीं जा पाएंगे, क्योंकि यहां पे हमने पढ़ा है movement of drug across the cell membrane के अकॉर्डिंगली जो मैक्रोमोलिक्यूल होते हैं, आयनिक चार्ज वाले होते हैं, वो नहीं मूव कर सकते, वो अंदर ही रिटेन करेंगे। बट इसके कारण से इनकी जो ऑस्मोटिक प्रॉपर्टी है वो क्या करेगी, बाहर से वाटर को ड्रेन इन करेगी, बाहर से लेकर के आपके इस इंटेस्टाइन पार्ट में लेकर के आएगी, जिससे जो अंदर स्टूल बना हुआ है वो पूरा तरह से डिसॉल्व हो जाएगा वाटर में और एक फोर्स क्रिएट करेगा और फोर्स के साथ उस स्टूल को पूरा बाहर इवैक्यूएट कर देगा। इसीलिए आपका जब पहला स्टूल पास करने की बारी आएगी तो पूरा एक प्रकार से कह सकते हो विस्कस सब्सटेंस पूरा बाहर होगा। फिर दूसरी तीसरी बार जब जब आप जाओगे पूरा पानी जैसा रहता रहेगा। इसके साथ सबसे जरूरी चीज ये है कि जब आप ये लोगे, इसमें पूरा इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कैसे लेना है, कब लेना है, तो इसमें कोई डोज की बात ही नहीं है। आपको डॉक्टर बताएं तो भी ठीक, नहीं बताएं तो भी पूरा मैनुअल दिया हुआ है। और अब इसके बाद जब आप यूज करोगे तो आपको कम से कम 4 से 5 लीटर पानी पीना है। अगर पॉसिबल है तो नारियल पानी पीजिए या नॉर्मल पानी में इलेक्ट्रॉल पाउडर डाल करके आप पीजिए, क्योंकि इतनी बार जब आप वॉशरूम जाएंगे तो पूरा जो पानी है वो ड्रेन आउट हो जाएगा, तो डिहाइड्रेटेड ना हो जाओ आप, इसीलिए ऊपर से और एक्स्ट्रा पानी जितना आप पी सकते हो एज मच एज पॉसिबल उतना आपको इंटेक करना चाहिए, ये रिकमेंडेड है। अब हम बात कर लेते हैं कि इसके ब्रांड नेम के बारे में। अब आखिरी में आएगा असली हीरो, तो इसका जो ब्रांड नेम है वो है Exelyte और इसे बनाने वाली कंपनी है यूएसवी। अब Exelyte के अंदर जो मेन कॉन्स्टिट्यूएंट वो क्या है, ये है Oral Saline Laxative. और इसके कॉन्स्टिट्यूएंट की अगर आप बात करें तो इसमें है आपका monobasic sodium phosphate dehydrate USP के नियम के अनुसार यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया के अकॉर्डिंगली 24.417 ग्राम। उसके बाद दूसरा है आपका disodium hydrogen phosphate dehydrate British pharmacopoeia के अकॉर्डिंगली इसका जो कंसंट्रेशन है वह है 5.439 ग्राम। उसके बाद इसमें सोडियम बेंजोएट जो कि इंडियन फार्माकोपिया के गाइडलाइन के अकॉर्डिंगली है, which is use as an preservative, इसका जो कंसंट्रेशन है 0.2% वेट बाय वॉल्यूम, क्योंकि लिक्विड है तो सॉलिड लिक्विड में डिसॉल्व हुआ है इसीलिए वेट बाय वॉल्यूम लिखा गया है। <clears throat> उसके बाद देखिए इसमें एक्सिपिएंट लिखा गया है क्वांटिटी सफिशिएंट के अकॉर्डिंगली। अब ये जो आपका Oral Saline Laxative है Exelyte, वो क्या काम करता है? जब कभी भी इसमें देखो, आपको मैं दिखा देता हूं, इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो आपको इस तरीके के दो छोटे छोटे बॉटल नजर आएंगे। इसके साथ इसमें यूजर मैनुअल दिया गया है कि कैसे आप इसको यूज करोगे, वो पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन एक लीफलेट के फॉर्म में है जो कि मैं आपको दिखाता हूं। इसको आप जब पढ़ेंगे ना तो पूरा कॉन्सेप्ट जो है आपका क्लियर हो जाएगा। इसमें क्या है कि ये जो बॉटल है इसको वाटर के साथ यूज करना है। एक छोटे जो नॉर्मल रेगुलर ग्लास हम यूज करते हैं उसमें इसको पोर करना है और उस ग्लास को प्लेन ड्रिंकिंग वाटर से मेकअप करना है। अगर इसमें आप देखें तो इसमें लिखा हुआ है लिम्का, जो हम लोग कोल्ड ड्रिंक पीते हैं या कोई भी लाइम जूस होता है, not fruit juice, cold drink की बात करूं, उसके साथ वॉल्यूम मेकअप करके, या अगर वो पसंद नहीं है या अवेलेबल नहीं है तो चिल्ड वाटर से, नॉर्मल वाटर से, जैसा आपको लगे उसके साथ इसको वॉल्यूम को मेकअप कर लेना, पूरा लिखा हुआ है। और उसके बाद आपको यूज कर लेना है इसको। दो बॉटल सेम है, एक बॉटल यहाँ पे भी है और एक बॉटल यहाँ पे भी है, तो दोनों बॉटल को कंज्यूम करना है विद इन थर्टी मिनट्स। तो यहाँ पे पूरा इंस्ट्रक्शन दिया है, मैं वीडियो में पूरी तरह से बात नहीं करूंगा इनके इंडिकेशन के बारे में, इसको कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, इसमें लीफलेट दिया हुआ है, आराम से पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। Come to the point, mechanism of action, कि आखिर ये ऑस्मोटिक लैक्सेटिव काम कैसे करता है। तो जैसा मैंने कहा कि जब आप इस लिक्विड को ओरली लोगे तो ये लिक्विड आपके स्टमक से होता हुआ आपके इंटेस्टाइन पार्ट में पहुंचेगा, और चूंकि ये बड़े-बड़े इलेक्ट्रोलाइट्स हैं तो इसलिए वो इंटेस्टाइन को क्रॉस करके बाहर नहीं पहुंच पाएंगे, बल्कि इनका नेचर ऑस्मोटिक को अट्रैक्ट करना है। ऑस्मोसिस पता है आपको क्या होता है, इसके कारण से इसकी कंसंट्रेशन ज्यादा होने की वजह से जो सराउंडिंग में वाटर है वो मूव करते आएंगे कोलोन की ओर, और कोलोन में भरा पड़ा है आपका स्टूल, तो इस कोलोन में जब वाटर आ जाएगा तो कोलोन में प्रेजेंट स्टूल पूरी तरह से स्लरी का फॉर्मेशन कर लेगी, डिसॉल्व बन जाएगी। एक प्रकार से कह लो कि जैसे कोई आटे में पानी पूरा डिसॉल्व कर दोगे तो मटमैला बन जाएगा, वैसा पूरा हो जाएगा और प्रेशर क्रिएट करेगा, जिसकी वजह से आगे पूरा फ्लश हो जाएगा और पूरा कंटेंट ऑफ स्टूल बाहर निकल जाएगा। इस तरीके से ये साफ करता है। अब यहाँ पे एक चीज इंटरेस्टिंग ये है कि वाटर को अपनी ओर अट्रैक्ट करता है तो वाटर ही खत्म हो जाएगा, डिहाइड्रेट हो जाओगे तो कैसे काम करेगा। इसीलिए इसके ऊपर से दो तीन चार litre as much as possible, जब तक कि डॉक्टर आपको कोई स्पेसिफिक सलाह नहीं देते, जो आपका colonoscopy है उसके कुछ समय पहले आपको बंद करना है, तो कितने समय बंद करना है वो आपको आपकी इंडिविजुअल कंडीशन देख करके बताई जाएगी। मोटा मोटा पानी आपको मैक्सिमम पीना है। ये इस तरीके से ड्रग काम करता है। और अब जब आपका पूरा पेट साफ हो जाएगा, मैं कह रहा हूं आपको कम से कम दस पंद्रह बीस पच्चीस बार वॉशरूम जाना पड़ेगा स्टूल पास करने के लिए। पूरा वाटर शुरू में धीरे धीरे कंसंट्रेटेड रहेगा, धीरे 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 वो डाइल्यूट होता जाएगा और लास्ट में पूरी पानी की तरह निकलेगा, या कहूँ कि प्लेन वाटर ही बाहर निकलेगा। वो इंडिकेशन है कि अब आपका कोलोन जो है वो साफ हो चुका है। इसके बाद डॉक्टर के पास आप जाओगे, जो भी अपॉइंटमेंट फिक्स किया गया है, उनके बाद उनका जो colonoscopy का प्रोसेस है वो स्टार्ट होगा। एक कोलोन रास्ते से कैमरे लगे पाइप को अंदर इंसर्ट करेंगे और अच्छे से विजुअलाइज हो जाएगा, बहुत सुंदर तरीके से दिख जाएगा कि अंदर कोई पॉलिप तो ग्रो नहीं हो रहा। उसके बाद जो भी मेजरमेंट है, जो भी आपको सजेशन देना होगा वो कर लेंगे। तो ये था आज के ड्रग जो आपका ब्रांड नेम है Exelyte, इसके काम करने के तरीके लिखा हुआ है फॉर बावेल लैवेज ओनली, पूरी तरह से बावेल को क्लियर करने के लिए ही है। ये स्पेसिफिक प्रोसीजर को रिकमेंड करने की दवाई है, इसे डेली यूज के हिसाब से कभी भी यूज नहीं करना है। मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि हाल ही में हमारे परिचित ने इनको यूज़ किया था, तो मुझे लगा इसके बारे में भी आपके साथ बात करनी चाहिए। मेन मोटिव है colonoscopy का। तो if you have cross the age of 55, एक बार आपको colonoscopy डॉक्टर से सलाह लेकर के करानी ही चाहिए, ताकि फ्यूचर में कभी कोई कैंसर के चांसेस हों तो पहले से पता चल जाए, और नहीं हो तो एश्योरिटी रहे। Thank you so much for watching this video. नमस्कार, टेक केयर।